सीम योगी शुकरवार को बदाईयू पहुँचे जहां उन्होंने विपक्ष पर जम कर निशाना साधा विपक्ष पर निशाना साधते हुए योगी आधितिनाथ बोले कि हमारी सरकार गुंडो और माफियाओं को ठोकती हैं उन्हें शरण नहीं देती इसके साध ही उन्होंने पार्टी के प्रत्याश्यों के लिए वोट भी मांगे सीम योगी आधितिनाथ ने कहा कि हमारी डबल इंजन की सरकार गुंडा माफियाओं को ठोकने वाली सरकार है बेटियों को बचाने की सरकार है, किसानों की सरकार है किसानों का गन्ना मूले का 800 करोड हमारी सरकार ने भुकतान कराया है उन्होंने यह भी कहा कि उत्तरपरदेश में दोबारा सरकार बनने पर लैपटोप बाटेंगे इस दौरान योगी ने उतर परदेश में चल रहे बूचड खानों को भी बंद कराने की बात कही है साथ ही यह भी कहा कि किसानों को हो रही अस्विधाओं में अब कोई कठनाईयों का सामना नहीं करना पड़ेगा हमारी सरकाराई तो हमने सबसे पहला काम किया अन्दाता किसानों के कर्जबी माफी का हमने उसके साथ भी प्रदेश के अंदर वैद बूचर खानों को बंद कर लाया और बेटियों की सुरक्सा के लिए एंटी रूम्यों स्कुएट का बढ़न किया हमारा का जह जवान जह किस किसान का था हर बेटी उस रख्सा लेने का था समाजवारी पार्टी कि सब्सक्राइब कर दो आतंगवाजियों के प्रद्धी ती इसलिए आतंगवाजियों के मुकत्वों को वापस ले रहे से हमने किसादों का कर्दमाब किया है है शोलह लाग किसान प्रणानमंत्री किसान संवान निदी में छे हजार रुपे साल आना इस विद्धा का लाग प्राप्ल कर रहे हैं लगभग आज सो करूर रुपे के गन्ना मुल्य का मुप्तार अगेले बदायु जन्पन में हुआ है योगिया देतनाथ ने अंत्मे बदायु की सभी छे सीटों पर भारी मतों से जिताने का जन्ता जनार्थल से आवाहन किया और बीजेपी की उपलब्धियां भी गिनाई झाल झाल